नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे तृतीय श्रेणी शिक्षकों की भर्ती। पहले शिक्षक भर्ती का पैटर्न तय होगा, फिर पंचायती राज विभाग जारी करेगा अधिसूचना, इसके बाद ही भर्ती संभव। दोस्तों, ये रीट से जुड़ी हुई सबसे बड़ी खबर है आज की 21 अक्टूबर की। जयपुर शिक्षा विभाग में तृतीय श्रेणी शिक्षकों के इकतीस हजार पदों पर नई भर्ती की मंजूरी मिलने के बाद प्रदेश के 10 लाख से अधिक बेरोजगारों के चेहरे पर खुशी की लहर भले ही छा गई हो। शिक्षक भर्ती के लिए परीक्षा हो या वेटेज सिस्टम में किया जाए बदलाव, अधिकारियों की पाँच से अधिक बैठकों के बाद भी नहीं हुआ है पैटर्न का निर्णय। यही हालात रहे तो शिक्षक भर्ती शुरू होने में लग जाएंगे छः महीने। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर शिक्षा विभाग में तृतीय श्रेणी शिक्षकों के इकतीस हजार पद पर पदों पर नई भर्ती की मंजूरी मिलने के बाद प्रदेश के 10 लाख से अधिक बेरोजगारों के चेहरे पर खुशी की लहर भले ही छा गई हो, लेकिन अभी भर्ती प्रक्रिया शुरू होने में छः माह का समय लग सकता है। अभी तो सरकार ने रीट का आयोजन ही नहीं किया। इस महीने अगर रीट की प्रक्रिया शुरू होती है तो भी सरकार को परिणाम तक पहुंचने में ही चार महीने लग जाएंगे। इसके अभी तो शिक्षक भर्ती के पैटर्न का अता पता ही नहीं है। सरकार ये तय नहीं कर पा रही है कि शिक्षक भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित की जाए या फिर वर्तमान में लागू वेटेज सिस्टम में बदलाव किया जाए। अधिकारियों की इस मामले में पाँच से अधिक बैठकें हो चुकी है, लेकिन कोई अंतिम निर्णय नहीं हुआ है। बेरोजगारों का कहना है कि सरकार शिक्षक भर्ती का पैटर्न तय करने की प्रक्रिया जारी रखे। इस बीच रीट की प्रक्रिया शुरू कर देनी चाहिए ताकि बेरोजगारों का रीट का इंतजार खत्म हो सके। जी हाँ दोस्तों, पहले सीएम की मंजूरी फिर जारी होगी अधिसूचना। देखिए, पहले तो अधिकारी ये तय करेंगे कि शिक्षक भर्ती का पैटर्न क्या रहेगा, संभावित बदलाव की फाइल, अब बदलाव की फाइल और जाएगी। मुख्यमंत्री ने हालांकि मंजूरी दे दी है, लेकिन जो बदलाव होंगे उसकी फाइल फिर मुख्यमंत्री के पास जाएगी और वहां से मंजूरी मिलने के बाद पंचायती राज विभाग को भर्ती पैटर्न में संशोधन करने की अधिसूचना जारी करनी होगी। ठीक है, रीट के syllabus में नए बदल बदलाव नए पैटर्न में फिर क्यों हो रही है देरी? तो दोस्तों, माननीय शिक्षा मंत्री जी ने कहा था कि रीट में कोई बदलाव नहीं है syllabus में, फिर भी पैटर्न में देरी क्यों हो रही है, ऐसा मामला आया है। और देख सकते हैं शिक्षक भर्ती के इन दो पैटर्नों पर चल रहा है मंथन। क्या चल रहा है? एक तो चल रहा है कि उसको कम कर दिया जाए, जो तीस फीसदी वेटेज है स्नातक का उसको कम कर दिया जाए। दूसरा मामला है भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाए। सरकार इस बात पर भी विचार कर रही है कि रीट के बाद शिक्षक भर्ती के लिए परीक्षा का आयोजन करवाया जाए। सरकार देख रही है कि इससे क्या फायदा हो सकता है और क्या नुकसान हो सकता है।
भर्ती परीक्षा को लेकर पिछले अनुभव ठीक नहीं रहे, पेपर आउट हो जाता है और सवालों को लेकर मामले कोर्ट में चले जाते हैं। इससे सवालों, इससे भर्ती अटकी रहती है। भर्ती परीक्षा भर्ती परीक्षा की लंबी प्रक्रिया है। साथ ही कोरोना काल भर्ती परीक्षा कराने के लिए कुछ भी सरकार के सामने चुनौती और रहेगी। कांग्रेस के पिछले शासनकाल में जिला परिषदों के ज़रिए भर्ती करवाई जाती थी। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहा है, एक तो है कि वेटेज को आपका नब्बे दस कर दिया जाए, या दूसरा ये भी सोच रही है अभी कांग्रेस सरकार कि दो पेपर करवाए जाए। अभी दोस्तों कोई निश्चय नहीं है, जब तक तो कोई ऑफिशियल notification नहीं आता हम कह नहीं सकते कि किस प्रकार से ये भर्ती परीक्षा आगे मोड़ लेगी। तो दोस्तों आपको ये न्यूज़ कैसे लगी, मिलते हैं latest news के साथ। इसी प्रकार की न्यूज़ और रीट से संबंधित मॉडल पेपर प्राप्त करने के लिए आप चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.